Hello and welcome to the studio members. Bharti Airtel को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। ट्रेड करने के पीछे का रीज़न क्या है, क्यों हमने इस स्टॉक को सिलेक्ट किया था? डे टाइम फ्रेम पर ट्वेंटीथ ऑफ अप्रैल की एक कैंडल है, ट्वेंटीथ ऑफ अप्रैल की ये हाईलाइटेड कैंडल हमारी, इस एक कैंडल को बेस मानते हुए ही हमने आज का ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। अभी आगे चल कर के हम इसको और भी अच्छे से एनालाइज करेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर देखते हैं, फाइव मिनट्स पर देखिए एक सपोर्ट बिल्ड हो रहा था पिछले तीन दिनों से। इस सपोर्ट के नीचे आज मार्केट ने जैसे विद volume हमको ब्रेकआउट दिया, हमने इस स्टॉक को ट्रेड कर दिया था। बेसिकली अगर हम देखें तो भारती एयरटेल का एक रिजल्ट आया था और बहुत अच्छा रिजल्ट आया था। प्रॉफिट बुकिंग, उसके बाद में मॉर्निंग में ही प्राइस का सपोर्ट्स का ब्रेक कर देना और इन स्विंग्स के पास से देखिए डाउन साइड की तरफ पिछले दो तीन दिन से लगातार स्टॉक गिर रहा था और आज भी सेम लेवल पर गिरा और कल इसके अंदर एक अच्छा मूव आया था और आज डाउन साइड की तरफ मूव आया है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, आज नाइन फिफ्टीन के बाद में जो सेकंड कैंडल थी हमारी नाइन ट्वेंटी की, इस कैंडल के लोज पर हमने किस तरह से अपने स्टॉप लॉसेस को फाइंड किया था। बेसिकली देखा जाए तो स्टॉक को जब हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर किया था, ये शेयर करने के बिल्कुल दस मिनट के बाद में दो कैंडल्स में इसने अपना टारगेट हमारा दे दिया था। सो यहाँ पर सबसे पहले अपनी ट्रेड बुक ओपन करेंगे एंड लॉग इन करते हैं। एस्प्रेसो, ओके, प्री लॉग इन है। सो, यहाँ पर सबसे पहले अपनी पोजीशन बुक ओपन करेंगे। ओवरऑल आप देख सकते हैं पोजीशन बुक में एटीन थाउजेंड एंड सिक्सटी रुपीज़ का राउंड फिगर में प्रॉफिट्स है हमारा भारतीय एयरटेल। इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं। परफेक्ट। सो एटीन थाउजेंड का प्रॉफिट है। इंट्राडे के अकॉर्डिंग हमारा एक डिसेंट सा प्रॉफिट है। एंड आज के जो ट्रेड था हमारा बहुत ही ईजी ट्रेड था, क्योंकि आधे से ज़्यादा टारगेट हमको मॉर्निंग में मिल गया था। बाकी तो फिर पूरे दिन हम बैठे रहे। इसके अंदर ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हैं टोटल ट्वेल्व हंड्रेड क्वान्टिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था अपना शॉर्ट साइड की तरफ। स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाए थे seven one two point six five के स्टॉप लॉस थे एंड ये पूरी की पूरी क्वान्टिटीज़ है। प्रॉफिट जो हमने इसके अंदर अपने बुक किए थे six nine five point one zero के मेरे प्रॉफिट्स थे। तो एक स्मूथ ट्रेड जिसको बोलते हैं, कल जिस तरह से ट्रेड हमको इरिटेट किया था, आज उसका पूरा का पूरा अपोजिट ट्रेड चला था। कल हमने बाई साइड में ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना हीरो मोटोकॉर्प में। सो हीरो मोटोकॉर्प में देखिए ना तो कल हमको टारगेट मिला और आज भी हम बैठे रहे पूरे दिन कि हमको मिलेगा, लेकिन टारगेट उसमें आज भी नहीं मिला। हालांकि वो स्टॉक गिरा नहीं, बट जहां पर नाइन फिफ्टीन के अंदर जैसे कल वो साइडवेज पड़ा रहा था वैसे आज भी वो साइडवेज पड़ा। फिलहाल चलते हैं अपने आज के स्टेट पर और one by one tick by tick एक एक कैंडल्स की एनालाइज करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से हमने आज का अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। तो thank you and welcome to the studio. देखिए बात करते हैं भारती एयरटेल के न्यूज़ की। इसके अंदर न्यूज़ थी और कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट गेन किया। Bharti Airtel quarter four PAT jumps one sixty four percent year on year to rupees one two thousand seven crore. P quarter four PAT, PAT का मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, टैक्स देने के बाद में जो प्रॉफिट वगैरह होता है उस तरह से ये कैलकुलेशंस हैं। तो वन सिक्सटी फोर परसेंट का प्रॉफिट और दो हज़ार सात करोड़ के आसपास का। आप ये पूरी न्यूज़ आराम से पढ़ सकते हो एंड गूगल पर अवेलेबल है। हमें सिर्फ इतना जानना है कि इसके अंदर न्यूज़ थी और कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट गेन किया है।
कुछ सात हज़ार करोड़ के आसपास गूगल भारतीय एयरटेल के अंदर इन्वेस्ट करने वाला है। सो काफ़ी अच्छी अच्छी न्यूज़ है भारतीय एयरटेल के अंदर। हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, इसके अंदर अच्छी न्यूज़ है या बुरी, हमें मतलब है सिर्फ न्यूज़ से कि हाँ ये लोगों के रडार में है। अब जब हमें ये मालूम है कि कोई स्टॉक किसी पर्टिकुलर कोई अच्छी न्यूज़ है या फिर किसी भी रीज़न की वजह से अगर वो रडार में है तो उसके अंदर मूवमेंट्स आने तय होंगे। अब या तो वो अपसाइड के हों या तो फिर डाउन साइड के। अब इतनी बड़ी जो volume आई है देखिए प्राइस के अंदर, ये इतनी ज़्यादा जो volume आई ना, बहुत दिनों के बाद आप इतनी ज़्यादा volume भारतीय एयरटेल के अंदर देख। यहाँ पर हमने एक चीज़ आपको बताई थी, ट्वेंटीन्थ अप्रैल की ये जो कैंडल है ना हमारी, ट्वेंटीन्थ अप्रैल की कैंडल के लोज को हमने एक अपना इंपॉर्टेंट रेंज मान लिया। डे टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे और ट्वेंटी फोर, ट्वेंटीन्थ अप्रैल के बाद से जब प्राइस को रीड करोगे तो देखो किस तरह से हम लोग यहाँ पर पढ़ पा रहे हैं प्राइस को। ट्वेंटीन्थ अप्रैल के बाद से प्राइस ने देखिए क्लोजिंग कहाँ पर की, हमारी फोर्थ ऑफ मई से क्लोजिंग की है। और जैसे ही फोर्थ ऑफ मई की कैंडल ने क्लोज किया, सबसे पहले यहाँ पर वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं, उसको बहुत ध्यान से और आराम से सुनिएगा। कल भी जो वीडियो हमने अपलोड किया था काफ़ी अच्छा सिंबॉलिक वे में हमने बताया था, लेकिन बहुत अच्छी तरह से उन shares को जो स्टॉक हमने कल ट्रेड किया था हीरो मोटोकॉर्प को ना, बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया था। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। बिकॉज जितनी अच्छी तरह से, जितने अच्छा डीप एनालिसिस करके हम अपना ये ट्रेड एक एक करके समझाते ना, कोई नहीं आपको समझाए। तो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और चलिए आगे बढ़ते हैं अपने स्टेट की तरफ। अब ट्वेंटीन्थ अप्रैल की कैंडल के लो के नीचे देखिए क्लोजिंग किसने की है हमारी, इस वाली कैंडल ने। और इस क्लोजिंग के बाद में वापस से प्राइस फिर मेरा ऊपर की दिशा में नहीं गया। फोर्थ ऑफ मई की क्लोजिंग जो हुई है इसके बाद से फिर प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में नहीं गया, ये नीचे ही रहा। अब यहाँ पर प्राइस ने देखिए क्या किया है, ऐसा नहीं है कि अपसाइड की तरफ जाने की कोशिश नहीं की है, volume के साथ प्राइस ने अपसाइड की तरफ जाने की कोशिश की। देख रहे हैं लगातार वॉल्यूम्स आई हैं, नहीं बट प्राइस अपसाइड की तरफ नहीं गया और यहाँ से डायरेक्ट गया। अब क्योंकि हमको ये एक स्विंग मिला और स्विंग के साथ साथ में एक इंपॉर्टेंट रेंज, इस इंपॉर्टेंट रेंज को हम लोग समझते हैं और देखें कि इस इंपॉर्टेंट रेंज का क्या असर भारतीय एयरटेल के इस पूरे जोन में 700 और 20 रुपीज़ के जोन में कैसे पड़ा। प्राइस देखिए हमारा आज भी अप साइड की तरफ गया, मतलब इस पूरे वीक में 16, 17 और आज एकदम से हाई जंप ले लिया प्राइस ने एटीन्थ ऑफ मई को। देख रहे हैं ना कितने परसेंट का जंप था ये। अगर हम कल की क्लोजिंग और आज की ओपनिंग देखें तो करीब 2% का जंप था और 2% का जंप लगा देने के बाद में 1% का मूव हमें अपसाइड की तरफ, 2 से 3% का जंप था। अब अगर यहाँ से प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है तो इसको ऊपर निकल जाना चाहिए ना। अब क्योंकि देखिए इस वाली कैंडल के नीचे ट्वेंटीन्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल के नीचे प्राइस क्लोजिंग कर देने के बाद में ऊपर नहीं निकला है, यहाँ से अच्छे खासे रिजेक्शंस मिले। तो हमने क्या किया कि इसके अंदर लोअर टाइम फ्रेम पर अपनी एनालिसिस करना शुरू किया। अब लोअर टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे तो देखिए ये 5 मिनट्स की कैंडल है और 5 मिनट्स के बाद में 920 की इस लो के नीचे प्राइस ने क्लोजिंग करना शुरू कर दिया। देख पा रहे हैं हमने जस्ट क्या किया था, 920 की कैंडल की क्लोजिंग को मार्क किया, जो लो था 920 का हमने इसको मार्क किया और यहाँ पर एक अपनी एंट्री ली सात सौ दस रुपये पंद्रह पैसे पर। अब सात सौ दस पंद्रह क्या है, कल का जब आप हाई देखोगे तो देखिए इसका हाई और आज की एंट्री का प्राइस दोनों आपको पास पास नजर आएंगे, सिर्फ पंद्रह पैसे का फर्क है ना। यहाँ पर हमने अपनी कंफर्मेशन ली और इस कंफर्मेशन के बाद में विथ volume जब प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरने लगा ना, तब हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमने देखा कि 920 की कैंडल के लो को अगर हम स्टॉप लॉस मानते हैं तो ये मेरा सबसे अच्छा स्टॉप लॉस होगा। क्यों होगा इस चीज़ को भी समझिए। सबसे पहले तो प्राइस जब मेरा लोस की तरफ आया तो इसको कितने बड़े बड़े रिजेक्शंस मिले, मतलब कि नीचे से अप साइड की तरफ बाइंग जनरेट, और अगेन प्राइस ने डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग कर। अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो क्या करना होगा ना, हमारी 920 की कैंडल के ऊपर जाकर के ट्रेड करना होगा। और अगर प्राइस हमारा 920 के ऊपर गया तो इसका trend चेंज हो सकता है। हमने यहाँ पर सेलिंग की है और अगर यहाँ से बाइंग हुई तो फिर आप स्टॉप लॉस कहीं भी लगा दो। अगर आप 920 की कैंडल के हाई के ऊपर भी स्टॉप लॉस लगा दोगे ना तो वो भी हिट हो जाएगा। इस वजह से हमने क्या किया कि 920 की कैंडल के बिल्कुल लो पर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया, जो कि लास्ट तक हमारा सेफ भी रहा। सेफ रहने के पीछे का रीज़न भी है कि एंट्री <laughs> ले लेने के बाद में ये स्टॉक मेरा नीचे गिर भी गया था काफ़ी अच्छा, लगभग डेढ़ परसेंट ये स्टॉक नीचे गिरा था, डेढ़ या शायद हाँ डेढ़ परसेंट नीचे गिरा था। अपने प्राइवेट ग्रुप में हमने मॉर्निंग में ये स्टॉक शेयर किया था एंड काफ़ी अच्छा लोगों ने प्रॉफिट इसके अंदर बुक किया। सो ओवरऑल हमारा ये प्रॉफिट था। और अब बात करते हैं अपने टारगेट्स। टारगेट में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस हुए थे बिकॉज हमने अपने ग्रुप में सभी लोगों को इस जगह पर निकलवा दिया था, यहाँ से हमने एग्जिट बोल दिया था। एंड एग्जिट कर देने के बाद में इस स्टॉक के अंदर जो हम बैठे हुए थे दस बजकर पाँच मिनट की कैंडल के जस्ट लो पर हमें निकलना था। बट जैसे ही प्राइस ने दस बजकर पाँच मिनट की कैंडल के नीचे क्लोजिंग थी, इसके अंदर देखिए वॉल्यूम्स आने लगे थे, काफ़ी अच्छे अच्छे वॉल्यूम्स आए। फिर हमने होल्ड किया प्राइस को। प्राइस यहाँ से देखिए अप साइड की तरफ जाने लगा। अब क्या क्या होता है, कभी कभी आप होल्ड तो कर जाते हो ग्रीन में आकर के, बाद में आपका या तो स्टॉप लॉस हिट होता है या फिर कम प्रॉफिट में आप निकल। अब जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाने लगा तो होता है वो फियर होता है, वो सबके अंदर होता है। हाँ, कोई अपनी ट्रेड के ऊपर उस फियर को हावी होने देता है और कोई नहीं होने देता है। अब जब यहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा था तो सच बताएं हमने मान लिया था कि आज जाएगा स्टॉप, अब अगर जाए तो जाए स्टॉप लॉस, हम निकलेंगे नहीं। लेकिन जैसे प्राइस देखिए मेरा डाउन साइड की तरफ आने लगा तो <laughs> यहाँ से ये भी हुआ कि अब जहाँ पर हमारा प्राइस आया है ना, हम यहीं पर चुपचाप निकल जाएंगे। छः सौ पंचानवे रुपये दस पैसे जैसे ही प्राइस हमारा हमारे इस वाली लाइन को ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ गिरने लगा ना, छः सौ पंचानवे रुपये दस पैसे पर हम यहाँ से एग्जिट हो गए। प्राइस देखिए अप से डाउन साइड की तरफ जब आने लगा ना, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा था, लोज को प्राइस प्रोटेक्ट करता है जब इसको अप साइड की तरफ जाना होता है। अब इसके लोज यहाँ पर हैं, अब यहाँ से अगर इसको अप साइड की तरफ जाना है तो कल के कुछ सपोर्ट्स हैं, देखिए यहाँ से प्राइस हमारा गिरा, कल के भी और उससे पहले के भी। जब भी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें ना तो एक दिन पहले के या फिर उसके पहले के प्राइस में कहाँ कहाँ से सपोर्ट्स लिए गए हैं ये चीज़ हमें मालूम होनी चाहिए। देखिए यहाँ से प्राइस हमारा नीचे गिरा और इसके ऊपर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। तो जो सिक्स नाइन फाइव ये वाली जो रेंज थी ना, ये एक सपोर्ट है भारती एयरटेल के लिए। जैसे तो आज तो निफ्टी और आपका स्टॉक दोनों ही अलाइन होकर के चल रहे थे, तो काफ़ी अच्छा लगा था ट्रेड करने में। मॉर्निंग में निफ्टी के और भारती एयरटेल के दोनों ही लेवल्स हमने आप सभी लोगों के साथ शेयर किया। यही रीज़न था हमारा 695.10 पर अपने बिल्कुल जितने भी ट्रेड्स थे सारे के सारे हमने यहाँ पर निकाल दिए। अच्छा ट्रेड था आज का एंड ओवरऑल जो हमारा प्रॉफिट था अभी हमने आपको बताया एटीन थाउजेंड प्लस के अराउंड प्रॉफिट है।
सो मार्केट को थोड़ा सा समय दीजिए। जब भी आप किसी स्टॉक को ट्रेड कर रहे हो तो उसके अंदर क्या न्यूज़ चल रही है, उसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कौन कौन से हैं, किन किन लेवल से प्राइस हमारा ट्रेड हुआ है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी होंगी। डे टाइम फ्रेम को भी एनालाइज करना होगा, लोअर टाइम फ्रेम को भी एनालाइज करना होगा, तब हम कोई भी एक ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप बुलिश कैंडल देख करके आपका व्यू बाई का बन रहा है, जैसे ही उसके अंदर रेड कैंडल्स फॉर्म हुई आपने सारी क्वांटिटीज अपनी निकाल दी, या फिर रेड कैंडल्स को देख करके आप शॉर्ट सेलिंग करो, ग्रीन कैंडल देख करके आप बाहर निकल जा रहे हो, सिवाय लॉस के कुछ होगा ही। कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं ना, सबसे पहले प्रोफेशनलिज्म एक अपने अंदर लेकर के आइए, सीखिए चीज़ों को, समझने की कोशिश कीजिए, समय दीजिए, इन्वेस्ट कीजिए मार्केट। यहीं पर हम अपना ये आज का वीडियो खत्म करते हैं। आई होप कि वीडियो से आपने ज़रूर कुछ ना कुछ सीखा होगा। So thank you, good bye and we will meet again.